Tejashwi Yadav की शादी के चर्चे काफी ज्यादा मशहूर हुए, लेकिन हकीकत कुछ और ही था। Tejashwi Yadav ने शादी में बहुत ही सीमित लोगों को बुलाया था, मानो सिर्फ और सिर्फ परिवार के लोग ही इकट्ठा हुए थे या फिर कुछ lalu prasad yadav के जो काफी करीबी हैं या जो tejashwi yadav के मौजूदा हालात में अभी सबसे ज्यादा नजदीकियां बनाए हुए हैं, उन्हीं लोगों को शादी में शिरकत करते हुए देखा गया था। लेकिन अब सवाल यह है कि tejashwi yadav ने यह भी कहा था कि पटना आने के बाद बहुभोज दिया जाएगा। आखिरकार बहुभोज कहाँ होंगे, इस बात को लेकर बिहार में सबसे ज्यादा चर्चा का विषय बना हुआ है, क्योंकि बहुभोज वाला कांड आपको याद होगा, तेज प्रताप यादव की शादी में जो बहुभोज lalu prasad yadav ने अपने तरफ से दिया था। दरअसल तेज प्रताप यादव की शादी में बहुभोज दिया गया था, वो वेटनरी ग्राउंड में दिया गया था और आरजेडी के तरफ से जिस प्रकार का कार्यक्रम रखा गया था और जिस प्रकार से बहुभोज में लोगों को मैनेज करने की, अ, करने की पूरी, अ, चीजें व्यवस्थित की गई थी, वो काफी छोटा और काफी कम पड़ गया था। यानी lalu prasad yadav समझ ही नहीं पाए थे कि बेटे की शादी में किस प्रकार से और कितना हमें मैनेजमेंट करना पड़ेगा। हालांकि यह दोष lalu prasad yadav पर हम नहीं डाल सकते, क्योंकि उस वक्त lalu prasad yadav महज, अ, पेरोल पर बाहर आए हुए थे, यानी पूरा मैनेजमेंट उनके परिवार और उनके नजदीकियों, नजदीकियों के तरफ से किया गया था। अब जबकि 2020 विधानसभा चुनाव में tejashwi yadav ने अपने दमखम पर पार्टी को बिहार में नंबर वन बना दिया है, तो आप इससे साफ-साफ जाहिर होता है कि बिहार का लाडला नया युवराज tejashwi yadav जरूर बन बैठे हैं। उसके लिए जो पहले से आरजेडी के कोर वोटर रहे हैं या फिर जो आरजेडी के समर्थक बताए जाते हैं या समर्थक हैं। अब सवाल यह है कि tejashwi yadav जो उनके लिए अभी राजनेता के तौर पर उभर कर सामने आ रहे हैं, ऐसे में उनकी शादी में अगर वैसे लोगों को ना बुलाया जाए जो उन्हें समर्थन देते हैं, वो नाराज हो जाएंगे और यह नाराजगी काफी हद तक जा सकती है। इसलिए tejashwi yadav ने भी अपने तरफ से पूरी प्लानिंग कर रखी है और tejashwi yadav ने यह ऐलान किया है कि पटना में ही बहुभोज कराया जाएगा। लेकिन पटना में अगर बहुभोज कराया जाएगा तो कहाँ कराया जाएगा, इसको लेकर के आपसी चर्चा का विषय बना हुआ है और अब इसको लेकर के धीरे-धीरे पर्दा उठने लगा है। हमारे पास सूत्रों के हवाले से जो खबर आ रही है उसमें सबसे बड़ी बात यह है कि वेटनरी ग्राउंड में यह बहुभोज नहीं होने वाला है, क्योंकि तेज प्रताप यादव के शादी में बहुभोज जो हुए थे उसमें वेटनरी ग्राउंड कम पड़ गया था, छोटा पड़ गया था। मंच जो मुख्य मंच था वो भी टूट गया था, क्योंकि उस पर वीआईपी की संख्याएं इतनी ज्यादा हो गई थी कि मंच का जो सीढ़ियां है वो टूट चुकी थी। और साथ ही साथ अगर हम बात करें तो मीडिया के लिए जो लॉबी बनाया गया था और जो आम लोगों के लिए लॉबी बनाया गया था, ये दोनों, जो घेराबंदी थे उसको लोगों ने तोड़ दिया था। आप समझ सकते हैं उत्साह कितना होगा। तेज प्रताप यादव की शादी वेटनरी शादी में बहुभोज वेटनरी ग्राउंड में हुआ था और वो शादी ज़्यादा दिनों तक नहीं चली। अब भी वो उस शादी को लेकर के काफ़ी संशय है और काफ़ी कुछ अभी मामला कोर्ट में लंबित है। तो शुभ मुहूर्त को अगर देखते हुए भी lalu prasad yadav चलेंगे तो माना यह जा रहा है कि वेटनरी ग्राउंड में उस प्रकार का आयोजन कराया जाना परिवार के लिए शुभ साबित नहीं हुआ। इसलिए वेटनरी ग्राउंड का अब सवाल ही नहीं बनता है कि वेटनरी ग्राउंड में शादी का बहुभोज या किसी भी प्रकार का आयोजन आरजेडी की तरफ से या लालू परिवार की तरफ से कराया जाएगा। अब सवाल यह बनता है कि आखिरकार वेटनरी ग्राउंड के बाद पटना में कौन सा ऐसा बेहतर ग्राउंड है जिसमें आरजेडी अपना कार्यक्रम करा सके। तो महज एक ही ग्राउंड का नाम सामने आता है, गांधी मैदान। गांधी मैदान का ग्राउंड इतना बड़ा है जिसमें आरजेडी अपना फंक्शन पूरे लाबुलुआब के साथ कर सकती है, क्योंकि आरजेडी के इस फंक्शन में चाहे पक्ष हो या विपक्ष, कई वीआईपीओ का शामिल होने का अंदेशा जताया जा रहा है। कई वीआईपी शिरकत कर सकते हैं और ऐसे में अलग-अलग लॉबीज भी बनाई जा सकती है। तमाम बिहारवासियों के लिए Tejashwi Yadav ने ऐलान किया था कि बिहार आते ही, पटना पहुंचते ही अपने तरफ से तमाम लोगों के लिए बहुभोज दिए जाएंगे। तो ऐसे में आरजेडी के तरफ से अगर गांधी मैदान में यह कार्यक्रम रखा जाता है तो वो कार्यक्रम सफल भी हो सकता है, क्योंकि वो ग्राउंड ही इतना बड़ा है। लेकिन अब सवाल यह बनता है कि क्या गांधी मैदान में Tejashwi Yadav को पुलिस प्रशासन की तरफ से इजाजत मिलेगी बहुभोज देने की? क्योंकि अब तक गांधी मैदान का इतिहास रहा है कि किसी प्रकार का सांस्कृतिक कार्यक्रम, धार्मिक कार्यक्रम और राजनीतिक कार्यक्रम ही गांधी मैदान में संपन्न हुए हैं। इसलिए किसी निजी कार्यक्रम के लिए गांधी मैदान किसी को अब तक अलॉट नहीं किया गया है, यानी वहां पर अपने कार्यक्रम को पूरा करने के लिए, संपन्न कराने के लिए इजाजत नहीं दी गई है पुलिस प्रशासन की तरफ से। तो ऐसे में बिहार के नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav को वो ग्राउंड कैसे मिल पाएगा? Tejashwi Yadav अब कहाँ करेंगे? पटना में इतना बड़ा समारोह करने के लिए दूसरा कोई ग्राउंड नजर नहीं आता, इसलिए सबसे ज्यादा चर्चा गांधी मैदान को निकलकर सामने आ रही है। आरजेडी के अंदर खाने से जो खबरें निकलकर सामने आई है उसमें भी गांधी मैदान का लगातार जिक्र हो रहा है। माना यह जा रहा है कि सरकार से इसकी अनुमति ली जाएगी, यानी सामान्य प्रशासन से इसकी अनुमति ली जाएगी, बाकायदा बहुभोज कराया जाएगा और Tejashwi Yadav अपने समर्थक और तमाम जो भी निजी लोग हैं उनको बुलाकर बहुभोज में शामिल कराना चाहते हैं। इसके लिए पर्याप्त ग्राउंड के तौर पर महज गांधी मैदान ही है, क्योंकि बिहार के दूर दराज से भी लोग उसमें शामिल होने के लिए आने वाले हैं। अब ऐसे में देखना यह बड़ा दिलचस्प होगा कि क्या गांधी मैदान को लेकर के पुलिस प्रशासन के तरफ से निर्देश दिए जाते हैं, क्या नेता प्रतिपक्ष को गांधी मैदान में बहुभोज करवाने के लिए इजाजत सरकार की तरफ से मिलती है या फिर नहीं, क्योंकि अब तक ऐसा नहीं हुआ है। अगर होगा तो मानकर चलिए कि यह एक गांधी मैदान के लिए ऐतिहासिक ही होगा।
हालांकि इतिहास रचते हुए 2020 विधानसभा चुनाव में Tejashwi Yadav ने अपनी पार्टी को नंबर वन जरूर बना दिया है। वो बात अलग है कि बिहार में सरकार बना पाने में पीछे रह गए, वजह चाहे जो भी हो। आप क्या सोचते हैं, आरजेडी के कार्यक्रम के लिए गांधी मैदान कितना पर्याप्त रहेगा? गांधी मैदान में आरजेडी अगर अपना बहुभोज कराती है तो क्या जिला प्रशासन को इसके लिए अनुमति देना चाहिए या नहीं देना चाहिए? आप अपना कमेंट हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर बता सकते हैं। आपकी राय हमारे लिए बेहद महत्वपूर्ण है। फिलहाल आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.